नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, Question no.2, क्वेश्चन है integration of sine two x sine three x into cos four x into d x. पहले ये समझना है क्या कि इसको पहले ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को हम लोग पहले तोड़ते हैं, तो इसको क्या लिख सकते हो आप पहले समझिए। Sine three x into cos four x है, तो हम लोग नीचे भी ऊपर भी टू से मल्टीप्लाई कर दिए और नीचे भी टू से मल्टीप्लाई कर दिए, क्या आ जाएगा टू इसको एडजस्ट, जो बड़ा वाला एंगल है उसको एक साथ लिख देते हैं ताकि सहूलियत हो। ऐसा कोई रूल नहीं है कि जो बड़ा है उसी को लिखेंगे आगे, तो आपको ईजी हो उसके लिए हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे two sine two cos four x into sine three x, इस टाइप से तो एडजस्ट कर ही सकते हैं, by two integration of d x. इसी चीज़ को आप क्या लिखोगे समझो यहाँ, तो ये तो फॉर्मूला होता है ना, two cos A into sine B, ये फॉर्मूला होता है किसका, sine A plus B minus sine A minus B. तो क्या लिखोगे इसको, तो साइन ए, ए का वैल्यू फोर एक्स, बी का वैल्यू थ्री एक्स, तो four x plus three x minus sine A minus B मतलब four x minus three x, तो एक्स हो जाएगा, इधर भी बाई टू आ जाएगा, इधर भी बाई टू आ जाएगा इंटू डी एक्स। तो अब इसको फर्दर क्या लिखेंगे, साइन का जो Integration होता है इधर भी डी एक्स हो जाएगा, है ना। साइन का जो Integration होता है वो माइनस कॉस होता है, तो माइनस कॉस जो एंगल है वो लिख दिए, थ्री एक्स और सेवन एक्स, सेवन एक्स हो जाएगा ये, ठीक है, ये सेवन एक्स हो जाएगा, थ्री और सेवन एक्स हो गया। अब बाय टू, चूंकि अंदर में लीनियर फंक्शन है तो ये मल्टीप्लाई में आना था, अब इस ये क्या चीज़ में आ जाएगा, डिवाइड में, ठीक है। फिर माइनस साइन का जो Integration होता है वह होता है minus cos x by two plus c, तो अब क्या लिखोगे, minus cos seven x by fourteen minus minus plus cos x by two plus c. ये आपका Question no.2 का आंसर हो गया।